Class, today we will do chapter 22 Rise of a Mahatma. तो इस चैप्टर के बारे में आप बहुत कुछ समझ जाएँगे कि हम क्या पढ़ेंगे अगर आप इस तस्वीर को पहचानते हैं तो। देखिए कौन है ये? यस, महात्मा गांधी जी। इनके बारे में पढ़ेंगे हम इस चैप्टर में। So will learn about Gandhi ji's role in the nationalist movement, Rowlatt Act के बारे में पढ़ेंगे, जलियांवाला बाग के बारे में पढ़ेंगे, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में पढ़ेंगे, Simon Commission, civil disobedience movement, Second World War and the Quit India movement and Subhash Chandra Bose and I N A. तो चलिए मोहनदास करमचंद गांधी जी के बारे में पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम एक एक्टिविटी करेंगे जो कि हमें गांधी जी की लाइफ के बारे में थोड़ा सा आइडिया देगी। In 1893 a young man from India was traveling in a first class coach in South Africa. तो ये कहानी है ऐसे यंग मैन की जो कि 1893 में साउथ अफ्रीका में ट्रैवल कर रहा था फर्स्ट क्लास कोच में। He was asked to vacate a seat for a white traveller. अचानक से एक वाइट ट्रैवलर आता है, एक वाइट पर्सन आता है और उनको कहता है हटने के लिए। उन्होंने बोला कि भाई मैं आ गया हूँ तो तुम अपनी सीट खाली करो। When he refused to vacate the seat he was thrown off the train. और जब उन्होंने ऐसा करने से मना कर दिया कि नहीं मैं अपनी सीट क्यों दूँ, आप बाद में आए हैं, आप अपनी सीट देखिए या फिर आप खड़े रहिए, भाई मैं तो पहले से बैठा हुआ हूँ ना, मैं आपके लिए सीट क्यों खाली करूँ। जब उन्होंने मना कर दिया तो उन्हें ट्रेन से उठाकर बाहर फेंक दिया गया। Later he became one of the greatest leaders of India and the world. बाद में चलकर वो पूरे देश के और इंडिया के ग्रेटेस्ट लीडर बने। Name this great leader. इस लीडर का नाम बताइए। तो अब आपका होमवर्क है, सबसे पहले देखिए चैप्टर शुरू होते ही आपको होमवर्क मिल गया कि आप ऐसे इंसान के बारे में पता करेंगे जिनके संग ये इंसिडेंट हुआ। मैं नहीं बताऊंगी आपको। Now Mahatma Gandhi. Mohandas Karamchand Gandhi is known for his immense contribution to the Indian nationalist movement. इन्हें जाना जाता है स्वतंत्रता की आज़ादी के लिए। इंडियन नेशनल मूवमेंट्स जो हुए उनमें इनका किस तरीके से योगदान रहा। He led India in its quest for independence through his policies of satyagraha and और non-violence. तो इन्होंने जितनी भी लड़ाई लड़ी वो सत्याग्रह से लड़ी, यानी कि सत्य की जीत हो, शांति से लड़ी, किसी तरीके की कोई लड़ाई झगड़ा नहीं, किसी भी तरीके की कोई हिंसा नहीं। Methods of protest that use passive resistance which he had successfully used in South Africa. और ये चीज़ें ये ऑलरेडी यूज़ कर चुके थे और इनको सफलता हासिल हुई थी साउथ अफ्रीका में।
अब साउथ अफ्रीका में हुआ क्या था इनके साथ? In South Africa, Mahatma Gandhi ji fought against the oppressive treatment meted out by the white people towards the native Africans, Indians and other non-white communities. तो साउथ अफ्रीका में जो वाइट लोग थे वो बहुत ख़राब व्यवहार किया करते थे इंडियंस के संग, वहाँ के जो नेटिव अफ्रीकन्स थे, जो वहाँ के अफ्रीकन्स थे उनके साथ, और नॉन वाइट यानी कि जो सफ़ेद लोग नहीं थे, उन जो सफ़ेद लोग थे वो उनसे बड़ी नफ़रत किया करते थे जो सफ़ेद लोग नहीं थे। ओके, और उनसे बड़ा गलत व्यवहार होता था। जैसे कि देखो हुआ था ना, कौन थे वो यंग मैन जिन्हें, जिन्होंने वाइट मैन के लिए जब सीट खाली नहीं की तो उन्हें कौन फेंक दिया गया ट्रेन से बाहर, पता कीजिएगा। तो इस तरीके का व्यवहार कितना ख़राब है। After spending many years in South Africa, Gandhiji returned to India in 1915. He spent his initial days exploring India and witnessing the miserable condition of his fellow countrymen. तो 1915 में गांधी जी वापस आए साउथ अफ्रीका से और अपने शुरुआती दिन उन्होंने भारत देश की कंडीशन को समझने में लगाए। ऐसा नहीं कि वो आते ही मूवमेंट करने लग गए या आते ही लड़ाई लड़ने लग गए। पहले उन्होंने देखा कि लोग कितनी तकलीफ में हैं, कहाँ कहाँ क्या क्या दिक्कत है, क्या हो क्या रहा है पूरे देश में, पहले उन्होंने ये देखा। उसके बाद उन्होंने डिसाइड किया स्वतंत्रता की आज़ादी के लिए लड़ने के लिए। Gandhi ji found the Indian society plagued with many social evils such as the caste system, untouchability and many others. तो उनका जो पहला ऑब्जर्वेशन था वो था कि पहले तो हमारा समाज ही बड़ा ख़राब है, यहाँ पर अनटचेबिलिटी है, छुआछूत है, लोग आपस में ही नफरत करते हैं, आपस में ही फूट डली हुई है, कास्ट सिस्टम के बेसिस पर लोग खुद को बांटे हुए हैं, है ना, मतलब ये कास्ट वो कास्ट, ये अपर वो लोअर, मतलब इस टाइप से सोसाइटी उन्होंने देखी कि यहाँ तो पहले से ही इतनी ख़राब चीज़ें हैं ब्रिटिशर्स के अलावा। He soon realized that only a unified India could stand against the British government and win independence. उनका मानना था कि जब तक देश में एकता नहीं आएगी, लोग एक साथ नहीं लड़ेंगे, तब तक कोई फ़ायदा नहीं है, ब्रिटिशर्स हम पर ही राज करते रहेंगे। तो ब्रिटिशर्स को अगर हमें निकालना है तो पूरी देश को, पूरे देश के लोगों को एक करना होगा, यानी कि एकता लानी होगी। Now early days, शुरुआती दिन कैसे थे? Gandhi ji had achieved many, sorry, Gandhi ji had achieved major success with the principle of Satyagraha in South Africa. Now he wanted to apply the same principle in India as well. तो जिस तरीके से वहाँ पर जो नेटिव अफ्रीकन्स थे उनके, उनके संग व्यवहार हो रहा था, इसके खिलाफ वहाँ पर सत्याग्रह किया था गांधी जी ने और वहाँ पर उन्हें सफलता मिली। इसी चीज़ को वो अप्लाई करना चाहते थे इंडिया में।
Gandhi ji first used Satyagraha in 1917 at Champaran, Bihar to help the indigo farmers. तो सबसे पहले उन्होंने सत्याग्रह किया 1917 में चंपारण में, जो कि बिहार में है, इंडिगो फार्मर्स के लिए। आपको पता है ना, पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि किस तरीके से फार्मर्स को फोर्स किया जाता था इंडिगो उगाने के लिए। Second Satyagraha was organised in Ahmedabad, इसको अंडरलाइन करिएगा। पहला सत्याग्रह चंपारण बिहार में, दूसरा सत्याग्रह अहमदाबाद में। An industrial town in the Bombay Presidency in the pre independence era. In 1918 a conflict occurred between the mill owners and the workers regarding wages. तो यहाँ पर मुद्दा था वेजेस को लेके, सैलरीज को लेकर, जो वर्कर्स को दी जाती थी वो बहुत कम थी। जो मिल ओनर थे, जो मालिक थे, वो बहुत कम पैसा दिया करते थे वर्कर्स को। तो इसके खिलाफ गांधी जी ने सत्याग्रह किया था। In 1918 Gandhi ji along with Sardar Vallabh Bhai Patel organised a satyagraha for the third time in the Kheda district in Gujarat against the increase in land revenue. तो 1918 में सरदार वल्लभ भाई पटेल आए गांधी जी के साथ और उन्होंने सत्याग्रह किया गुजरात में खेड़ा डिस्ट्रिक्ट में। Now Rowlatt Act, Rowlatt Act क्या है? The British introduced the Rowlatt Act in 1919 which was popularly known as the Black Act. तो रॉलेट एक्ट लाया गया 1919 में और इसको बोला गया Black Act. According to the Rowlatt Act, certain political cases could be tried without juries and anyone could be sent to jail without a trial. तो इसके अंदर क्या था कि कुछ केसेस ऐसे थे कि अगर इसमें किसी पर ये केस लगाया जाए, मतलब इस रॉलेट एक्ट में अगर किसी पर हमने ये केस लगा दिया, कोई कुछ केस थे ऐसे, तो उन केसेस में किसी को भी कोर्ट नहीं जाने को मिलेगा, किसी की कोई सुनवाई नहीं होगी, सीधा उसको जेल में डाल दिया जाएगा। People decided to protest peacefully against the Rowlatt Act and the arrest of a few important national leaders. अब इसके खिलाफ लड़ाई की गई, क्यों? क्योंकि ये तो बड़ा ही ख़राब एक्ट था। इस एक्ट में तो ये हो गया ना कि ब्रिटिशर्स किसी को भी पकड़ेंगे इंडियंस को और जेल में डाल देंगे, बेचारे जेल में पड़े रहेंगे, तो कैसे मूवमेंट चलेगा? तो ना ही कोई उनकी सुनेगा, ना ही उनकी कोई गलती बताएगा। ओके, तो ये एक्ट बड़ा ही ख़राब था इंडियंस के लिए, इसलिए इसको ब्लैक एक्ट भी बोला गया। और इसके लिए लोगों ने प्रोटेस्ट किया शांति से, और नेशनल लीडर्स इसमें काफ़ी सारे ऐसे थे जो कि जेल भी गए। They gathered at Jallianwala Bagh in Amritsar on 13 April 1919। तो इसके लिए ये लोग जलियांवाला बाग में इकट्ठे हुए थे 1919 में, जो कि अमृतसर में है। जनरल डायर, जिसके बारे में हम कभी ना कभी सुनते आए हैं, जब जलियांवाला बाग में लोग शांति से बैठे हुए थे, प्रोटेस्ट कर रहे थे, इतने में आ गए जनरल डायर।
Opened fire on innocent men, women and the aged and children after blocking only gate to the park. सोचो कितनी बर्बरता हुई। जनरल डायर ने दरवाजे बंद कर दिए उस पार्क के, जो जलियांवाला बाग था उसके दरवाजे बंद कर दिए और अपने लोगों को बोला गोली चलाओ इन लोगों पे। उन्होंने ना ये देखा कि बच्चे पर गोली चल रही है, ना ये देखा महिलाओं पर गोली चल रही है, ना ये देखा कि बूढ़े बड़ों पर गोली चल रही है। उन्होंने सीधा गोलियाँ मारना शुरू किया। उसमें बहुत सारे लोग भगदड़ में मर गए, बहुत सारे लोग गोली खाकर मर गए, तो कई लोग उसमें बने कुएँ में गिर गए। This was one of the most brutal incidents in the Indian history. In response to the Jallianwala Bagh massacre, the Indian National Congress and Gandhiji launched the non-cooperation movement. जब इन्होंने जलियांवाला बाग किया तो इसके रिएक्शन में गांधी जी ने और इंडियन नेशनल कांग्रेस ने मिलकर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शुरू कर दिया, यानी कि असहयोग। अब हम गवर्नमेंट का सहयोग नहीं करेंगे, अब हम ब्रिटिशर्स की बात नहीं मानेंगे, हम ब्रिटिशर्स के ऑफिस में काम नहीं करेंगे, उनको किसी भी तरीके का सहयोग नहीं देंगे। Khilafat movement. The Indian Muslims felt betrayed after the First World War. The Sultan of Turkey was considered the supreme religious leaders of the Muslim. तो हुआ क्या कि खिलाफत मूवमेंट क्यों शुरू हुआ? जो इंडियन मुस्लिम्स थे, जो हिंदुस्तान के मुस्लिम्स थे, उन्हें बड़ा ऐसा लगा कि हमारे संग तो धोखा हुआ है। क्यों धोखा हुआ है? क्योंकि जितने भी मुसलमान हैं पूरे विश्व में, उनका जो हेड माना जाता है वो माना जाता है सुल्तान ऑफ टर्की, यानी कि खलीफा, कैलिफ बोलते थे इंग्लिश में, वैसे खलीफा। The British has had promised that the powers of Caliph would not be taken away after the war. Britishers ने बोला था कि जो खलीफा यानी जो कैलिफ है उसकी पावर को हम नहीं लेंगे अगर हम ये वर्ल्ड वॉर में जीत भी जाते हैं तो। However, since Turkey supported Germany against Britain in the First World War, the British went back on their word. पर जैसे ही ये लोग जीते, इन्होंने अपना वर्ड्स को ख़त्म कर दिया, यानी कि इन्होंने कैलिफ की पावर को छीन लिया। This bitter situation led to the beginning of Khilafat movement, which aligned itself with Gandhi ji and his cause of Indian nationalism. Gandhi ji ने खिलाफत मूवमेंट को सपोर्ट किया। क्यों सपोर्ट किया? क्योंकि भाई देखो, वो चाहते थे हिंदू मुसलमान साथ में लड़ाई करें। जब मुस्लिम्स लड़ रहे थे खिलाफत मूवमेंट में, तो उन्होंने कहा ये तो बहुत अच्छा तरीका है इनको साथ में लाने का। तो गांधी जी ने भी खिलाफत मूवमेंट में सपोर्ट किया, यानी कि हिंदुओं के संग मुस्लिम लड़े और मुस्लिम्स के साथ हिंदू लड़े, तो लोगों में एकता आई, तभी तो हम ब्रिटिशर्स को यहाँ से उखाड़ कर फेंक पाए।
नॉन कॉपरेशन मूवमेंट क्या था, चलिए इसके बारे में भी पढ़ते हैं। Mahatma Gandhi started the non cooperation movement in 1921 on the principles of Satyagraha. Thousands joined the non cooperation movement including students and women. तो स्टूडेंट्स एंड वुमेन भी आए इसमें, सब लोगों ने इसमें भाग लिया। Gandhi ji called for the boycott of British goods and the British law courts. उन्होंने कहा कि ब्रिटिशर्स के चीज़ें मत यूज़ करो, ब्रिटिशर्स के ऑफिसेज में मत जाओ। He also emphasized on using khadi and charkha, giving up of honorary titles like Rai Bahadur and Khan Bahadur and giving importance to Hindu Muslim unity. उन्होंने कहा अपने खादी पहनो, चरखा यूज़ करो, अ, जितने भी बेनिफिट्स ब्रिटिशर्स आपको दे रहे हैं, जितने भी फ़ायदे आपको दे रहे हैं, जितने भी टाइटल्स दे रहे हैं, उनको मना कर दो, हमें नहीं चाहिए ब्रिटिशर्स से कुछ भी, हमें सिर्फ आज़ादी चाहिए। और इसके अलावा उन्होंने फुल फोकस कर दिया हिंदू मुस्लिम्स को साथ में लाने के लिए। Unfortunately, the non-cooperation movement was withdrawn by Gandhi ji on 5th February 1922 when a rioting mob burned a police station at Chauri Chaura, killing everyone inside. पर नॉन कॉपरेशन मूवमेंट शांति से चल रहा था। कुछ टाइम बाद ऐसा हुआ जिससे गांधी जी को बहुत चोट पहुंची, बहुत दुख हुआ उन्हें और उन्होंने नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बंद कर दिया। हुआ ये था कि कुछ लोग, अ, पहुंच गए पुलिस स्टेशन जो कि चौरी चौरा में है, वहाँ पर पहुंच के उन्होंने पुलिस स्टेशन में आग लगा दी और बहुत सारे पुलिस वालों को जिंदा जला दिया, जिससे भाई हिंसा तो आप जानते हैं गांधी जी को पसंद नहीं थी। जब लोगों ने हिंसा की तो गांधी जी बोले कि भाई अब हम नॉन कॉपरेशन मूवमेंट बंद कर रहे हैं। Simon Commission. In 1928, the British government set up a commission under Sir John Simon. The objective of this commission was to review the prevailing system of governance and to come up with new reforms. तो 1928 में जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी वो एक कमीशन लेकर आई, एक ग्रुप, कमीशन का मतलब ऐसे लोगों का ग्रुप जो कि पॉलिसीज़ बनाएगी। तो एक कमीशन लेकर आई, अ, जिनके हेड थे सर जॉन साइमन, उनका नाम था सर जॉन साइमन, इसीलिए इसका नाम पड़ा साइमन कमीशन। अ, इनका काम था कि जितने भी पॉलिसीज़ अब तक बनी हैं उनको रिव्यू करना और उसमें सुधार लाकर और बहुत सारी पॉलिसीज़ लाना। However, the Simon Commission did not include even a single Indian member. The Indian National Congress decided to boycott the Simon Commission. Britishers ने बोला कि साइमन कमीशन आपके भले के लिए है। इंडियन से बोला कि भाई देखो साइमन कमीशन आप लोगों के भले के लिए है, पर जिस कमीशन में इंडियन ही ना हो तो वो इंडियंस के बारे में क्या सोचेंगे। तो ये जो साइमन कमीशन था इसके अंदर कोई भी इंडियन नहीं था, इस, इस, इस कम्युनिटी, इस ग्रुप के अंदर कोई इंडियन नहीं था, इसीलिए इंडियन नेशनल कांग्रेस ने इस कमीशन का पूरी तरीके से बायकॉट किया।
When the commission arrived in India, they were greeted with protests by Indian masses. People chanted Simon go back to make their discontent clear. लोगों ने अपना विरोध जताने के लिए कि भाई हमें साइमन कमीशन नहीं चाहिए, लोग बोलते रहे Simon go back, Simon go back, यानी साइमन वापस चले जाओ, हमें आप लोग नहीं चाहिए। अब हम देखते हैं civil disobedience movement. The civil disobedience movement was started by Gandhi against certain decisions made by the British government. तो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की शुरुआत गांधी जी ने की थी क्योंकि वो ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज़ नहीं समझ पा रहे थे, उन्हें समझ में नहीं आ रही थी, वो उन, उन पॉलिसीज़ के पूरी तरीके से खिलाफ थे। The British government had imposed heavy taxation on the sale and production of salt. और क्या थी वो पॉलिसी कि ब्रिटिशर्स ने सॉल्ट के ऊपर यानी नमक के ऊपर टैक्स बढ़ा दिया था, तो टैक्स लगा दिया प्रोडक्शन पर, यानी कि नमक के प्रोडक्शन पर अच्छे से टैक्स लगा दिया। The civil disobedience movement started with the Dandi March organized by Mahatma Gandhi. तो सिविल डिसोबीडियंस की शुरुआत हुई डांडी मार्च से। On 12th March 1930, Gandhiji along with 78 followers left the Sabarmati Ashram and marched 390 kilometer to the coastal village of Dandi. शुरुआत हुई 12th मार्च 1930 से। 78 लोग थे गांधी जी के संग जो साबरमती से चलना शुरू किया उन्होंने और 390 किलोमीटर का मार्च करते हुए वो लोग डांडी तक पहुँचे। On reaching Dandi, Gandhi ji picked up a fistful, fistful of salt and broke the salt law imposed by the British. Gandhi ji ने वहाँ पर सॉल्ट पर जो टैक्स लगाया था कि प्रोडक्शन पर सॉल्ट पर सॉल्ट के प्रोडक्शन पर जो टैक्स लगा दिया था, जो रोक लगा दी थी, उसको गांधी जी ने उस रूल को तोड़ दिया और फिस्ट फुल सॉल्ट उन्होंने लिया। Soon people from across the country joined the civil disobedience movement. The civil disobedience movement continued till 1934, during which many leaders including Gandhiji were arrested on several occasions. तो 1934 तक ये चलता रहा जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था, और इसमें बहुत सारे ऐसे फ्रीडम फाइटर्स थे जो कि जेल गए, गांधी जी भी जेल गए कई बार। The British decided to make some changes in the governmental setup, but India and its people now demanded complete independence and would settle for no less.
देखिए कितना लोगों का माइंड सेट हो चुका था। जहाँ पहले लोग चाहते थे कि ब्रिटिशर्स ऐसी पॉलिसीज़ बनाए जहाँ इंडियंस का फ़ायदा हो, पर अब लोग ये कह रहे थे अब हमें चाहिए ही नहीं, अब हमें तुम्हारी कृपा चाहिए नहीं जो हम तुमसे रिक्वेस्ट कर रहे थे। हम क्यों करें रिक्वेस्ट, हमें पूरी आज़ादी चाहिए, हमारा देश छोड़ के भागो। इसके अलावा किसी भी चीज़ पे हम सेटल नहीं होंगे, हम नहीं मानेंगे, हमें आज़ादी चाहिए तो सिर्फ आज़ादी चाहिए। इसके अलावा आप ब्रिटिशर्स कितनी भी अच्छी पॉलिसीज़ ले आओ, हमें खुशी नहीं होगी। Quit India movement. The Second World War started in 1939. The British again wanted the Indian troops to fight on their behalf. तो जैसा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हुआ था कि हमारे ही लोगों को लड़वा दिया गया, युद्ध में भेज दिया गया लड़ने के लिए, जहाँ पर हमारे लोग मर गए। सेकेंड वर्ल्ड वॉर में भी यही चाहते थे ये लोग, और ये चाहते थे कि दोबारा से इंडियंस जाएं इनकी तरफ से वॉर लड़ने के लिए। However, the Indian National Congress was dissatisfied by the British response to its demands and decided to launch the Quit India Movement in 1942. पर यहाँ पर इंडियन नेशनल कांग्रेस पूरी तरीके से गुस्सा थी ब्रिटिशर्स से, किसी भी तरीके से समझौता होने का नहीं था, और इन्होंने लॉन्च किया क्विट इंडिया मूवमेंट 1942 में। Gandhi ji also coined the slogan do or die, which mean the Indian should either win or die trying for it. तो इसके लिए गांधी जी ने बोला डू और डाई, यानी करो या मरो, या तो आज़ादी के लिए लड़ो और आज़ादी नहीं मिल पा रही है तो आज़ादी के लिए लड़ते लड़ते मर जाओ। Strikes were held and many were injured during the Quit India movement. बहुत सारी स्ट्राइक्स हुई, हड़तालें हुई, बहुत सारे लोगों को चोटें भी लगी, काफ़ी नुकसान हुआ। The British were able to suppress demonstrations and many were arrested. A large part of the Indian population came together to participate in the Quit India movement, including women. पर क्विट इंडिया मूवमेंट में बहुत सारे लोगों ने भाग लिया, विमेन भी साथ में आई। The Quit India movement unified the country and provided impetus to the demand for complete independence. पूरी की पूरी जो थी वो ये था कि भाई हमें पूर्ण आज़ादी चाहिए, हमारा देश छोड़कर भागो। सारे इंडियंस एक साथ हो चुके थे, पूरी एकता थी लोगों में, और एकता से सिर्फ वो एक ही चीज़ कर रहे थे, वो थे ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ाई। Now Subhash Chandra Bose and the INA. Subhash Chandra Bose और नेताजी, इनको इसको अंडरलाइन करिएगा कि नेताजी किसे बोलते थे, सुभाष चंद्र बोस को। He was fondly addressed, played a significant role in India's freedom struggle. He was earlier a member of Indian National Congress and was elected as its president twice. तो पहले ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के मेंबर रह चुके थे और उसके बाद दो बार ये प्रेसिडेंट भी रहे हैं। किसके? यस, He was jailed on several occasions. कई बार ये जेल भी गए। Subhash Chandra Bose went to Japan where he assumed charge of the Indian National Army, also known as the Azad Hind Fauj. तो यहाँ पर इन्हें चा, चार्ज दिया गया इंडियन नेशनल आर्मी यानी कि I N A का। तो I N A का फुल फॉर्म क्या है? इंडियन नेशनल आर्मी, जिसको बोलते थे Azad Hind Fauj. The I N A is also known for its contribution to the cause of Indian independence. Indian independence में यानी हमारे देश को आज़ादी दिलाने के लिए भी आज़ाद हिंद फौज का अपना रोल है। Unfortunately the Japanese were defeated and the I N A eventually collapsed. पर जापान हार गया था सेकेंड वर्ल्ड वॉर में और I N A को बंद कर दिया गया। However, the I N A and Subhash Chandra Bose will always be remembered for their contribution to India's freedom struggle. हालांकि सुभाष चंद्र बोस को और I N A को हमेशा याद किया जाएगा जब भी हमारे देश की आज़ादी की कहानी बताई जाएगी। Now India gains independence. After many years of struggle, India finally gained independence from the British rule. हमने देखा कि लीडर्स कितनी बार जेल गए, कितनी चोटें खाई, कितनी बार लड़ाई लड़ी, कितने लोग मर गए। दे-, सुना था ना जलियांवाला बाग, ऐसे बहुत सारे ऐसे इंसिडेंट्स थे जिसमें ब्रिटिशर्स ने बुरी तरीके से इंडियंस को मारा था। किसी भी तरीके का कोई रहम नहीं, बड़ी बड़ी बेरहमी से मार दिया गया। तो पर इतनी स्ट्रगल, इतनी मेहनत के बाद आखिरकार आज़ादी मिली। However, this independence was gained at a price, the division of India into two nations. आज़ादी मिली पर हम कह सकते हैं उस आज़ादी की खुशी नहीं मिल पाई। क्यों? क्योंकि जब इंडिया आज़ाद हुआ तो उसके दो हिस्से हो चुके थे, इंडिया और Pakistan. Lord Mountbatten, the last viceroy of India, इसको अंडरलाइन करिएगा, ये लास्ट वाइसरॉय थे इंडिया के। Announced plans for the division of the former British colony into two Indians, two nations, sorry, in two nations, India and Pakistan. इससे ज़्यादा दुखद कुछ नहीं हो सकता कि पहले तो ये लोग हम पर राज कर गए, हमारे देश को लूटा इन्होंने, हमारे ही लोगों को मारा और जाते जाते हमारे देश के टुकड़े भी यही लोग कर गए। मतलब सोच सकते हैं कि चले तो गए, पर क्या उस समय कंडीशन होगी जब आपके घर के अगर टुकड़े भी कोई दूर दराज का कोई अनजान आदमी करे। हमारे देश के टुकड़े कौन कर गए? ब्रिटिशर्स ही कर गए। India became independent on fifteenth August 1947. Jawaharlal Nehru became the first prime minister of independent India. Underline करिएगा कि आज़ाद देश के पहले प्राइम मिनिस्टर थे Jawaharlal Nehru and doctor Rajendra Prasad the first president, और राजेंद्र प्रसाद थे आपके पहले प्रेसिडेंट। चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं। ओके, Question answers मुझे पता है आप लोग कर लेंगे। What did Gandhi ji witness when he first came to India in 1915? Gandhi ji ने क्या क्या देखा जब वो 1915 में वापस आए इंडिया में? Name the three satyagrahas that Gandhi ji led on his arrival to India. Gandhi ji ने आते ही कौन कौन से तीन सत्याग्रह किए थे इंडिया में, इसके बारे में आपको बताना है, हम पढ़ चुके हैं। क्वेश्चन आंसर्स आप लोग करेंगे खुद, एक्सरसाइज भी ट्राई करिएगा ढूंढने के लिए। Now we have completed with the chapter. In next class we will do the next chapter. Till then, bye bye.